राजधानी लखनऊ में कोरोना संक्रमण को लेकर के क्या हाल है, इसका जीता जागता उदाहरण भैंसा कुंड में जो कल शव आए थे वो जो है बयां कर रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि ये भैंसा कुंड है जहां पे कल जो है 61 यानी इकसठ जो कोरोना संक्रमित शव थे उनकी अंत्येष्टि की गई। इसके अलावा गुलाला घाट की बात करें तो वहां पर सैंतीस शवों को जो है जलाया गया है। इसकी जो पुष्टि है वो खुद नगर निगम प्रशासन द्वारा की गई है, जबकि UTTAR PRADEsh के जो आंकड़े आए हैं उसमें बताया गया है कि 68 लोगों की मौत हुई है जो कोरोना संक्रमित थे। अब आप समझिए कि कितना बड़ा आंकड़ों का खेल जो है वो जिम्मेदार जो अधिकारी हैं वो खेल रहे हैं। मुख्यमंत्री कार्यालय को गलत रिपोर्ट जो है दी जा रही है। नगर निगम खुद कह रहा है कि कल जो है भैंसा कुंड और गुलाला घाट दोनों जगहों पर मिला करके 98 शवों की अंत्येष्टि की गई है, यानी अट्ठानबे लोगों की मौत कल जो है हुई थी। जबकि UTTAR PRADEsh के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं स्वास्थ्य महकमे के, राजधानी लखनऊ सीएमओ की बात करें या जिला प्रशासन की बात करें तो वो मानते हैं कि अड़सठ लोगों की जो है मौत जो है उत्तर, UTTAR PRADEsh में कोरोना से हुई है। तो ये जो आंकड़ों का खेल है ये बिल्कुल साफ दर्शाता है कि जो जिम्मेदार अधिकारी जिनको मुख्यमंत्री ने ये जिम्मेदारी सौंपी है कि लोगों को जो है कोरोना संक्रमण से वो बचाएं, वो कहीं ना कहीं आंकड़े छुपा करके अपनी जिम्मेदारी से पीछे हट रहे हैं, क्योंकि जो कोरोना संक्रमित मरीज हैं उनको बेड नहीं मिल रहा है, उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, उनका एडमिशन नहीं हो पा रहा है। दिन से लेकर के रात के अंधेरे में लोग भटकने को मजबूर हैं। हॉस्पिटल तमाम ऐसे हैं जिनके बाहर ऐसी तस्वीरें आ रही हैं, लेकिन जो जिम्मेदार अधिकारी हैं वो सब कुछ बेहतर होने का दावा जो है वो मुख्यमंत्री ऑफिस तक जो है रिपोर्ट के जरिए पहुंचा रहे हैं। जबकि जो आंकड़े हैं जो खुद नगर निगम जो है बयां कर रहा है कि हमने 98 शवों की अंत्येष्टि कल जो कराई है, जिसमें सिक्सटी एक, सिक्सटी वन जो है वो भैंसा कुंड और 37 गुलाला घाट में 100 की संख्या रही है, जबकि अड़सठ जो है पूरे UTTAR PRADEsh में मौत की बात जो है वो स्वास्थ्य महकमे के अधिकारियों, जिम्मेदार अधिकारियों द्वारा की गई है। तो साफ है कि लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया गया है उनके हाल पर। स्वास्थ्य में जो सुविधाएं मिलनी चाहिए वो लोगों को नहीं मिल पा रही हैं। जबकि मुख्यमंत्री ने साफ निर्देश कल भी किया है कि जो निजी हॉस्पिटल हैं वहाँ पर जो है व्यवस्था की जाए, जो सरकारी हॉस्पिटल हैं, जो कोविड सेंटर बनाए गए हैं वहाँ पर बेहतर व्यवस्था की जाए, लोगों को बेड दिया जाए, एम्बुलेंस दी जाए, इलाज बेहतर किया जाए। जो हेल्पलाइन बनाई गई है वहाँ पर तत्काल अधिकारी जो है शिकायत सुने, फरियाद सुने और जो शिकायत है उनका तत्काल निस्तारण किया जाए। इसके अलावा जो प्रवासी मजदूर बाहर से आ रहे हैं उनको लेकर के जिलों में क्वारंटाइन सेंटर बनाने की बात जो है मुख्यमंत्री ने कही है, उनमें बेहतर व्यवस्था करने की बात कही है। लेकिन अब आप समझ सकते हैं कि जिस तरह से आंकड़ों की बाजीगरी जो है अधिकारी करने में जुटे हैं। तो ऐसे में आप समझिए कि UTTAR PRADESH सही राजधानी लखनऊ की बात करें तो क्या वास्तव में लोगों को सही इलाज जो है मिल पाएगा, लोगों को इस कोरोना काल से बचाया जा सकेगा, इस पर जरूर जो है एक बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। कैमरा पर्सन सुंदर साथ अनुपमा, BharatSamachar, लखनऊ।